नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवंत महाराश्टेट बोर्ड, मैथमेटिक्स चाप्टर नुम्बर त्री, एच्सीय फैंड लसीयम इसके पहले के वीडियो में हमने लसीयम क्या था और कैसे फैंड करना है, उसका एक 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 एकजांपल हमने लिया था अब नेक्स्ट एक्जांपल, फैंड लसीयमा 15, 30, 90, जो पहले एक्जांपल हमने लिया था उसमें दो नमबर्स थे, अब यहां पे तीन नमबर्स हैं, अब तीन नमबर्स हैं तो उनका लसीयम कैसे फैंड करना है, देखिए, दो मेतड से हम लसीयम कर सकते हैं, एक वर्टिकल मेतड हैं जिसमें अलग-अलग फैक्टर फैंड करना है, तो अब देखिए, इन तीन नमबर्स के हम पहले फैक्टर फैंड करेंगे, तो आगे कॉश्चन साहल करने से पहले आप सभी का उन रद है, कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेर करें और बिल आउक उन प्र फिर उसके बाद 11, यह जो नमबर्स हैं, इन से हमें डियाइड करना है, अब 2 से 15 को डियाइड होता है, कि चेक करिए, 2, 7 जा 14, 2, 8 जा 16 नहीं होता, 3 से देखिए, 3, 5 जा 15, तो 3 से डियाइड करिए, 3, 5 जा 15, अब 5 आ गया तो 5 को 5 से डियाइड होगा, 5 जा 5, अब 60 को 2 स 10, इनिट प्लेस में 0, 2, 4, 6, 8 हैं, तो 2 से डियाइड होता है, अब 3 से डियाइड करना है, तो चेक करना है, कि 3 से डियाइड होता है, अगर नमबर बड़ा हो समझो, 3, 4 जीट का, तो कैसे करना है, इन सब इनिट की अडिशन करना है, सब डिजिट की, 5 प्लस 1, 6, 6 को 3 से तू फूर्जा एट नैन माइनस एट वन टेन टू फाइजा टेन 45 को अब 3 से डिएड होगा 3 वन डिमेंडर 3 फाइजा 15 अब 15 को 3 से डिएड होगा 3 फाइजा 15 5 वन जा 5 45 को कैसे हमने चेक या देखे 5 प्लस 4 9 9 को 3 से डिएड होता है 15 is equal to 3 into 5 30 के देखे 2 into 3 into 5 2 into 3 into 5 अब 90 के लिखने है तो 90 is equal to 2 into 3 into 3 into 5 2 into 3 into 3 into 5 अब हमें find करना है LCM list common multiple अब जब 3 नमबर होते हैं तब देखे क्या करना है यह मैं तरह आपको ध्यान रखने हैं अच्छे तरह से सुनिए कि तीनों नमबर में common जो factor हैं उनको अंडरलाइन करके हमें तीनों के बदले यहां पर एक लिखना है अब तीनों के common कतम होने के बाद दो दो numbers में जो common है पहले दो यहां पर 3 है यहां पर 3 है तो 3 को अंडर लाइन करके यहां पर 3 लिखना है तीनों के बदले यहां पर 1 अब 3 को हमने count कर लिया एक बार तो आगे आप count नहीं करना है फिर उसके बाद 5, 5 और 5 तीनों नॉम्बर में हैं तो तीनों बहुत क double के वान करते हिए वहने ले इन दोनों के बदले में यहां पे एक टो लिखना है देखिए तीन तीनों के बदले के बात फिर दोनों के बदले में यहां पे एक लिखना है अब यहां पे भी कोई नहीं है यहां पे भी कोई नहीं है मतलब इन दोनों में आप चेक करने का या कोई और चेक करने का कोई चैंसे नहीं है तो अभी जो रहे गए हैं उनको लिखना है तो धर्ड नमबर में त्री रहे गए हैं सिर्फ यहां पर त्री लिखना है अब इनका मल्टिप्लिकेशन करिए अगर इस और से मतलब और हमने गलत कर लिए सब्सक्राइब तो अंसर हो सकता है तो इसी लिए पहले तीनों में कॉमन चेक करिए फिर दो दो नमबर में चेक करिए फिर रिमेनिंग जो रहे गए हैं वो चेक करिए अगर चार नमबर से हैं तो क्या करना है देखिए पहले चारों में कॉमन देखना है फिर तीनों तीनों के जितने भी प्यायर फ करना है वो लिखना है फिर उसके बाद दो दोनों दोनों में कॉमन लिखना है ये दो ये दो फिर आगे के दो फिर दो ये दो फिर ये दो ऐसे जितने भी दो दो के पेरांते उन में कॉमन लिखना है फिर लास्ट में जो रहे गए वो लिखना है तो अब इनका मुल्टिप्ल है जो हमें इन तीनों के factors एक साथ find करने है common factor देखिए 15, 30 और 90 तो कैसे करना है देखिए 15, 30, 90 तीनों numbers को हमने comma करके एक ही row में लिख लिया है अब तीनों numbers को कौन से number से divide होता है वो check करना है तीनों number को अब तीनों number को 3 से divide होता है 3, 3, 3 इनके addition करिए चेक करिए 3 से divide होगा 3, 5, 15, 3, 1, 3, 3, 0, 0, 3, 3, 0, 9, 30 अब और तीनों को कौन से number से divide होता है 5 से divide होगा 5, 5, 2, 10, 5, 6, 30 अब इसके बाद तीनों को तो कुछ से number से divide नहीं होगा अब 1 से नहीं करना है पहले दूसरे number से चेक करना है अब देखिए 1 तीनों number को नहीं होगा तो इन दो number को 2 से divide होगा तो 2 से divide करना है इस number को ऐसे लिखना है as it is 2, 1, 2, 2, 3, 0, 6 अब जब तीन यहां पे number आगे कि तीनों को अब किसी की किसी भी number से divide नहीं होता दोनों को भी नहीं होता है इन दोनों को इन दोनों को और इन दोनों को वन चड़कर दूसरा नमबर हमें देखना है फिर उसके बाद हमें लिखना है LCM, LCM में क्या करना है कि यहां के numbers और यहां के सभी numbers इन सभी का multiplication करना है तो 3 into 5 into 2, 3 into 5 into 2 into 1 into 1 करेंगे तो 1 से multiply ही आता है तो 1 लिखने की ज़रूत नहीं है, 3 into 5, 15, 15 into 30, 30 into 3, 90 हमें LCM मिल जाएगा और अब यही method है, LCM करने के लिए भी हम use कर सकते हैं, देखिए अगर इनका LCM करना है, तो जब तक तीनों number को divide होता है, तब तक ही divide करना है मतलब 3 से सब को divide होगा, 5 से होगा, अब यहाँ के जो भी factors है, 3 और 5, इनका multiplication करेंगे हमें, इनका HCM मिल जाएगा, देखिए, जितने भी number हों, 4 number हों, 4 नमबर को जब तक divide होता है, तब तक divide करना है, और जो left side के जो factor हैं, उनका multiplication करो HCM मिल जाएगा, अगर 4 number हैं, तो फिर LCM find करना है, तो तीनों, तीनों, मतलब पहले चारों को divide करें, फिर तीनों, तीनों को divide करें, फिर दोनों को करें, फिर एक जो अलग नमबर 48, 64 और 96, इनका हमें LCM find करना है, तो तीनों नमबर को, कौन से नमबर से divide होता है, चेक करिए 4, 8 और 6, इनट प्लेस के डिजिट हैं, तो इनको 2 से divide होता है, तो 2 से divide करें, 224, 248, 236, 224, 248, 9-81, 2816, अब फिर और तीनों को 2 से divide होगा, सभी इन नमबर से, 212, 224, 212, 2612, 224, 248, अब और सब को 2 से divide होगा, 2612, 2816, और 212, 224, 6, 8 और 12, और 2 से divide होगा, 236, 248, और 2612, अब देखिए, तीनों नमबर को कौन से नमबर से divide होगा, तीनों नमबर को किसी नमबर से आप divide नहीं होगा, तो अब हमें दोनों दोनों को divide करना है, 3 और 4 को नहीं होता, अब इन दोनों को 2 से divide होता है, तो 2 से divide करें, जब हम इन दोनों को divide करेंगे, तो इसको as it is लिखो, तो 224, 236, अब ELCM जब हम पाइंट करेंगे तब यहां के left side के सभी number और जो नीचे हैं वो सभी इनका multiplication ELCM में हमें करना है तो ELCM होगा 2 into 2 into 2 अब देखे 2 कितने times है 1 2 3 4 5 तो 2 को 5 times लिखिए 1 2 3 4 5 into 3 into 2 3 into 2 अब यहां का जो 1 है 1 into 1 1 ही आता है 1 से इनको multiply करेंगे तो 1 ही आएगा तो यहां पर 1 लिखने की जरुरत नहीं है अब multiplication करें इनका 2 into 2 4 4 into 2 8 8 into 2 16 16 into 2 32 32 into 64 into 3 3 4 जा 12 बारो 1 3 618 प्लस 1 19 19 192 is the ELCM of 48 64 and 96 next point है देखे for any two numbers HCF into ELCM is equal to product of the numbers अब यहां पर for any two numbers अगर दो numbers हमने कोई भी ले लिए उनका HCF और उनका LCM दोनों का multiply करेंगे हम तो यह multiplication उन दो numbers के product के equal होगा product के वरावर होगा अब यहां पर एक example हम लेंगे suppose 2 और 20 और 25 यह दो numbers हम लेते हैं तो इनका हमें HCF और ELCM find करना है तो ओरली हम find कर सकते हैं इसलिए मैंने तोड़े जो आसान से example हैं वो ले लिए हैं देखे 20 और 25 इनका highest common factor अब दोनों को कौन से number से होता है कौन से कौन से वन से तो हता है फिर उसके बाद 2 3 4 5 5 से दोनों को डियाइड होगा अब 5 के आगे जो कोई number है नहीं जिससे इन दोनों को डियाइड होगा तो 5 इनका HCF होगा highest common factor है अब ELCM पाइंट करना है तो दोनों में से किसी भी एक number का table बोलिए और उस table में जो number सा आते हैं उनको 20 से डियाइड होता है क्या वो चक करी है और सबसे पहले जिसको डियाइड होगा वह हमें ELCM लेना है अब 25 वन जा 25 20 को 25 से डियाइड 20 से 25 को डियाइड नहीं होता है अब 25 की टेबल में दूसरा नमबर 20 तूज़ा 50 25 25 तूज़ा 50 50 को भी 20 से डियाइड नहीं होगा 25 30 75 25 फूर्जा 100 तो 100 को 20 से डियाइड होता है तो इनका जो ELCM आएगा वो आएगा 100 लिस्ट कमन मल्टिपल अब मैंने यहाँ पर लिखा है तो हम यहां पर करेंगे 25 फूर्जा फूर्जा 50 और एक जरूय आ पर लखना तो नमबर्स नमबर्स का प्रोडुक्ट क्या आगया क्या आ जाएगा देखिए 25 टो 25 लिएड़ सकते हैं कि LCM और HCF Income Multiplication दो नमबर के प्रोडुक्ट के बराबर होगा ये प्रॉपर्टी तीन नमबर के लिए हम यूज नहीं कर सकते हैं तो ठीक हैं दोस्तो इस वीडियो में अब इतना ही आगे का जो पॉर्शन है हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे इस चप्टर का तो ठीक है थैंक्य दोस्तो